हाई दोस्तों, असलाव अले क्यों, कैसे आप लोग, मेरा मनबील है हमारे लिए आपके लिए और हमारे चैनल के लिए एक बहुत ही प्राउड मोमेंट क्योंकि वर्ल्ड एक्स्क्लूसिफ आज हम करने वाले है आईफून 13 प्रो मैक्स का टेर डॉन पूरा आईफून 13 प्रो मैक्स आपके सामने खुलने वाला है और उसमें हम आपको दिखाएंगे कैसी बड़ी बैटरी है नौच जो चोटा किया है तो उसको किस तरीके से सेंसर्स को रिपोजिशन वहाँ पे किया है फेस आईटी के सेंसर्स को और नया जो स्पीकर सिस्टम है आईफून 13 प्रो मैक्स का जो कि पुराने सभी आईफून में बिमारी थी उसको किस तरीके से आपल ने एलिमिनेट किया है थाइंक्यू सो मच टू सेल बडी डॉट इन जिन्हों ने इस एक्सपेरिमेंट के लिए इस टेर डाउन के लिए आईफून 13 प्रो मैक्स को डोनेट किया हमको और हम आपके लिए वीडियो लेके आ रहे दोस्तों यह हमरे बहुत ही प्राउड मोमेंट है तो इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करना क्योंकि इंडिया में पहली बार जो है वर्ल्ड एक्स्लोजिफ आईफून 13 प्रो मैक्स का हो रहा है टेर डाउन इसको इंटरनाशनल मीडिया तक पहुचा आने की जिम्मेदारी आपके तो चलिए दोस्तों लेट स्टार्ट द वीडियो ओके दोस्तों यह अपना डेस्क है और यहाँ पर अपने दोनों आईफोन है जो मेरे लेफ्ट हैंड में है वो है 12 प्रो मैक्स और राइट हैं 13 प्रो मैक्स यहाँ पर देख सकते है कैमरा के लेंस का साइज जो है थोड़ा अलग है यानि कि बड़ा है 13 Pro Max में और notch में भी difference है यहाँ पे और दूसरा difference क्या है बताता हूँ दोनों के face ID वोगे हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं हम face ID भी चेक करेंगे notch जो है छोटा किया है तो किस तरीके का इसने बना के यहाँ पे राखा है तो यहाँ पे देख सकते है कि जो Pro Motion Display है वो कैसे काम गएता है refresh rate यहाँ पे higher मिलता है हमको 13 Pro Max में 12 Pro Max के मुकाबले और notch में भी फरक आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है आपको किसका notch पसंद है जादा 12 Pro Max का या 13 Pro Max का मुझे comment में लिखके बताइए सबसे पहला काम हमको करना होते है दोस्तों यह Pentolip जो Screws है उसको जो है खोलना तो यहाँ पे हम Screwdriver की मदद से इसको Open करते है Motorize भी आप यूज़ कर सकते है और जो है इस तरह की का Screwdriver भी आप यूज़ कर सकते है इसका इस्तमाल करके हम जो है इसको Pull करेंगे और यह Vacuum की मदद से हमारा जो डिस्प्ले है उसको थोड़ा बाहर की दरफ कीजेगा जादा भी हमको नहीं कीजना है क्योंकि Glue जो है अभी भी लगा हुआ है काफी Strongly तो यहाँ पर अब हमने इसको थोड़ा Gap बना लिया है और इस Tool की मदद से हम जो Glue है उसको करेंगे Cut लेकिन इसमें बहुत कैरफूल रहना है आपको क्योंके जो डिस्प्ले होता है और बॉड़ी होता है उसके भीच में बहुत सारे Connectors होते है पतले-पतले चीजे हम इसको खोलेंगे लें क्योंकि डिस्प्ले अभी भी Connected है तो हम इसको on करते है तो यह फोन अभी भी on होगा इस position में भी on होगा क्योंकि स्ट्रिप्स होगारा जो है बिल्कुल हमारे चीज करनी है वो है सब स्कूरूज को खोलना तो यहां पर जितने भी स्कूरूज है हम सब को ओपन करेंगे और सबसे पहला जो काम करेंगे इसके बाद वह है डिस्प्ले को अलग करना डिस्प्ले को अलग करेंगे तब ही हम जो है हमारे 13 pro max के internals को अच्छे से देख पाएंगे तो यहां पर सारी चीजे जो है अलग-अलग कावस से धकी भी है और उनके ओपर लगे है screws जिसको हमको अलग करना है तो यहां पर यह जो connectors है इसको बहुत ही प्यार से हमको निकालना होता है इसके आप tools भी इस्तमाल कर सकते हो या फिर इस त उन से जो है इसको करना होता है और यहां पर हमारा display जो है अलग हो गया अब यह जो connector में आपको दिखार हो दोस्तों यह है डिस्पले का connector और यह है दूसरा proximity sensor का connector तो बहुत ही पतले-पतले strips होते है proximity sensor मतलब कान पे phone लगाने पे जब phone का display off जाता है call जलता है तो यह sensor जो है उस strip की मदद से काम करता है और display का size कितना पतला है आप देखिए जो यह OLED पैनल आते है कितने पतले होते है लेकिन इसमें इतनी सारी technology होती है तो यहां पर यह काफी जो है अच्छी लगती है चीजे देखने में अब यहां पर एक look दोस्तों हमारे iPhone 13 Pro Max के internals पे तो यहां प यहां पर दोस्तों इस battery की वज़े से जो हमारा 13 Pro Max है उसका weight भी जादा है thickness भी जादा है इसके नीचे taptic engine है जो पहले से बहतर बड़ा और जादा powerful है तो आपको बहतर haptic feedback इसके जरीए से आपको देखने मिलेगा और इसके right side में एक speaker दिया हुआ है यह है sim tray जो के पहले motherboard अठा चाता था आप इसनोंने separate कर दिया है और उसके उपर है A15 Bionic Chipset तो इस तरीके का लगता है A15 Bionic Chipset और यहां पर अपने face ID के sensors है और notch है तो यहां पर आप देख सकते हैं notch को किस तरीके से इन्होंने चोटा किया है सभी sensors को reposition करके और एक दुसरे के नस्दीक लाके तो इस तरीके का है A15 13 Pro Max का internal design इसके बाद दोस्तो यहां पर अगर आप नीचे देखते तो यह lightning port है और अंदर से कुछ इस तरीके का आपको जो है देखने मिलता है यह lightning port अब एक और यहां पर जबरदस्ट design improvement किया है कि display पे जो है speaker नहीं दिया earpiece का speaker आपको display पे नहीं मिल करेगा तो यह अच्छी बात है नीचे का speaker जो है bottom में right side पे दिया हुआ है और यहां पर जो sealant आप देखेंगे यह भी पहले के मुकाबले सथा strong है और सारे parts अच्छे तरीके से जो है water tight करने की Apple ने यहां पर कोशुश किया है ताकि पानी में easily आपका face ID sensor और आपका iPhone जो है मैं आपको यह तो नया phone है obviously इसमें dust डालेंगे और आपको बताएंगे कि हम इसको clean कैसे कर सकते है screws अलग करने के बाद आपको यहां पर speaker को lift कर लेना है और यहां पर मैं आपको एक नकली कचरा भी बता देता हूँ इस तरीके का जो है नकली कचरा भी आपको यहां पर कि इसको clean किया जा सकता है लेकिन यह सब professionals के लिए मैं आपको बता रहा हूँ थोड़ी knowledge के लिए ताकि आपको समझ में आए कि कैस तरीकी का जो है काम इस पर किया जा सकता है अब चलिए speaker वापस लगा देते हैं और फटा फट जो है सारे screws वापस अपनी जगा पर यह सब carefully ह हम को लगा लेना ताकि एक भी चीज जो है में अदर से आवास करते रहेगा तो यह सारी चीज़े जो है लग गई हमारे फोन में और अब हम डिस्प्ले के connectors जो है फिर से connect कर लेते हैं और जितने connectors ऐसा properly connect करने के बाद हमारे डिस्प्ले को हमने वापस अपने फोन से जोड़ दिया है और यह जो screws हमने खो लेते यह जो है last step है screws वापस लगा दिये और अब हम जो है हमारे फोन को करेंगे turn on तो यहाँ पे देख लेते है अपना फो फाइनली successfully turn on हो गया है इसकी सारे चीजे मैंने जो यहाँ पे चेक कर लेता हूं और यहाँ पे हर चीज फंक्शनल है क्योंकि हमने इसको प्रॉपरली वापस असेंबल कर लिया है तो फोटो भी ले सकते है साउंड भी सुन सकते म्यूज़ भी सुन सकते सब चीज में हो जा आता है अंदर से वो भी आप लोगों ने जो है देख लिया है इसके अंदर नया जो सेंसर का सेटप है री पोजिशन जो किया है आईफून 13 प्रो मैक्स में नौच के अंदर वो किस तरीके से आपल निकिया है वो भी आपने देख लिया और सबसे अच्छी चीज जो मुझ आपको आज का वीडियो पसना होगा पसना को लाइक एंड शेर जरू कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जो कीजिए गुडबाई